हेलो फ्रेंट्स मैं हूं हर सिंग आस्विए दा उन्वर्स इस्टेडियों में सौगत करता हूं अभी सुब मुआरको जो केंदी कैमिनेट की बैठा हुई थी उसमें आप फैसला आया है कि यह जनरल कटेगरी को भी आरच्छड मिलेगा और 10% आरच्छड मिलेगा जनरल कटे बाच आ गया है तो कि आ गया णिलेक्वी केंदेज के मिलेगा और 10% कश्रा जाद करते हैं है 500 कि राव मुश्किल क्लेगा है और इस्किन कर रहे हैं हमारे वीडियो वीडियो में सुरुड़ करते का कि यह तो लोग दो यह आर आरच्छड आर्थिक रूप से और कर दो मिलेगा जिसकी सालाना आठ लाक रुपए से कम होगी उन्हें आरच्छड का फायदा मिलेगा और अब हम बात करते हैं कि इसकी डॉक्मेंट की कौन कौन जरूरत है या हम आपको एक सूत्रों के तो इन सब की इस आरच्छड को पाने के लिए जरूरत पड़ेगी तो आप लोग अगर इसको नहीं बनवा हैं तो आप लोग इसको तुरंद बनवा सकते हैं क्योंकि हो सकता है कि आपको इसकी जरूरत पड़ेगी ही सूत्रों के मुदाबिक आरच्छड का कोटर मौजूदा 49.5% से बढ़ाकर 69.5% कर दिया जाएगा और अब हम बात करते हैं इसकी राह मुश्किल क्यों है जैसे कि हमें सुरात में बतायत कि आपको इसको भी बताएंगे तो आब आते हैं इस टापिक पर किसकी राह मुश्क लग रही है और इसमें समिधान में अंचेद 15 वाण्चे 16 में संसोधन करना पड़ेगा और संसद में इसका फैसला होने वाला है जल्दी आप लोग देख सकेंगे इसमें क्या होता है अब हम बात करते हैं इसका लाप किसको किसको मिलने वाला है तो इसमें कई सारे पॉइं की 109 से कम अधिसूचित जमीनों और पचवा जिनके पास 209 से कम की निगम की गयर अधिसूचित जमीनों तो यह थे पांच पॉइंट जो इन सारे पॉइंट को फुल्फिल करेगा उन्हें ही या आर्चन मेलेगा और अगर आपके पास डॉकुमेंट नहीं अगर आप सभी को हमारा वीडियो पशंद आया है तो लाइक कर दीजेगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए क्योंकि हम ऐसे सांस और टेक्नोलोजी से लेटर वीडियो डालते रहते हैं और हमारे वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत-बहुत धन्मवाल